आपको पता तो होगा ही कि केजरीवाल जी फिल्मों के शौकीन आदमी हैं। इस समय कांग्रेस के सामने नाक रगड़ रगड़ कर इंडी एलायंस तो बनवा लिया, सब कुछ कर रहे हैं, राजनीति भी कर रहे हैं, विरोध भी कर रहे हैं, लेकिन फिल्मों का शौक नहीं छूटा है और इसीलिए उनसे जरा बात करना जरूरी है। केजरीवाल जी इन दिनों कोई फिल्म विल्म देख रहे हैं कि नहीं, जरा बताइए ना।
अभी ये पिक्चर आई है जवान, किस किस ने देखी है? देखना जाके, अच्छी पिक्चर है।
अरे वाह, पिक्चर के प्रमोशन भी करने लगे। फिर तो आपसे एक सवाल बनता है, वो जो कश्मीर फाइल्स है उसके बारे में भी जरा कुछ बताइए ना, कुछ लोग कह रहे थे।
जो भी करना हो कम से कम यार ये पिक्चर का प्रमोशन करना तो बंद करो, ये गंदे लगते हो तुम लोग।
हैं, ये क्या एकदम से मतलब पलट ही गए? अच्छा ये बताइए कि Shahrukh khan की फिल्म जो जवान है उसके बारे में ही मैं आपसे बात कर लेता हूं। ये तो वही Shahrukh khan है ना जो असहिष्णुता वाली बात करते थे, इसीलिए आपका इंटरेस्ट है ना। वैसे इनकी फिल्म क्यों देखनी चाहिए जरा ये भी बताइए ना।
अच्छी पिक्चर है, उसमें Shahrukh khan का डायलॉग है, सुना होगा आप लोगों ने, सोशल मीडिया में खूब घूम रहा है।
अच्छा, आप तो राजनीति करने आए थे, लेकिन आपको Shahrukh की फिल्म के बारे में सब कुछ पता है, सोशल मीडिया की बातें भी पता है, तो कश्मीर फाइल्स पर भी बोल दीजिए।
आप लोगों को यार आप अच्छे आदमी हो, कुछ करने आए थे राजनीति में, कहाँ पिक्चर के पोस्टर और प्रमोशन करने में लगा दिया।
देख रहे हैं ना, जैसे ही कश्मीर फाइल्स की बात आती है ना, एकदम से पलट जाते हैं, मुंह में दही जम जाता है, पता नहीं लग, या फिर कुछ बुरा सा टेस्ट लगने लगता है। खैर छोड़िए, जवान फिल्म के बारे में जो बताना हो बता दीजिए।
देखना जाके, अच्छी पिक्चर है।
देख रहे हैं ना, जरूर देखना चाहिए, लेकिन जैसे ही कश्मीर फाइल्स के बारे में कोई नेता कह दे तो ये जनाब मजाक उड़ाने लगते हैं। जी हाँ, सुन लीजिए।
इतना ही तुमको शौक है, विवेक अग्निहोत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा, सारी पिक्चर फ्री है, सारे जने देख लेंगे एक ही दिन के अंदर।
देख रहे हैं ना, यूट्यूब क्यों नहीं बोलते हैं अभी Shahrukh khan को कि जवान फिल्म भी यूट्यूब पर डाल दो, सब फ्री फ्री है, सब देख लेगा, जो आप पैरवी कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं। लेकिन आप छोड़िए, आपको तो मैं दिखाता हूं कि आप कैसे Shahrukh khan की फिल्म में ही फंस गए हैं। जो उड़ता तीर होता है ना, इनकी बड़ी आदत है घुसने की, इन्होंने उड़ता तीर ले लिया है। जानते हैं कैसे? कह रहे हैं कि Shahrukh khan की फिल्म इसलिए देखना क्योंकि इस फिल्म में Shahrukh khan बताते हैं कि नेता लोग जो है ना वो धर्म के नाम पर वोट मांगने आते हैं। सुनिए ना,
Shahrukh khan कहते हैं कि ये लोग आएंगे वोट के पहले वोट मांगने, धर्म के नाम पे वोट मांगेंगे।
देख रहे हैं ना, अब आप सोचिए, ये जो धर्म का मामला है कौन उठाता है? ये जो रामचरित मानस का मामला था किसने उठाया? ये जो सनातन धर्म को खत्म करने का मामला बना ये किसने उठाया? इन्हीं लोगों ने उठाया है। लेकिन मैं आपको इनका ही दोहरा चरित्र दिखाता हूं, फरेब दिखाता हूं। ये वो शख्स हैं दोस्तों जो खुलेआम मुस्लिम धर्म के नाम पर वोट की बात करते थे, कहते थे कहां जाएंगे, अपने को ही वोट मिलेगा। सुन लीजिए,
आज मुसलमान हमारे को ये देख रहा है कि Modi का रक्त रोक सकता है तो केवल aam aadmi party रोक सकती है।
देख रहे हैं ना, मुस्लिम कार्ड खेल रहे हैं। इसके बाद Shahrukh khan का नाम लेकर ये जनाब ये कहते हैं कि फिल्म में जब देखेंगे ना तो Shahrukh khan बोलते हैं कि नेता लोग जाति के नाम पर वोट मांगते हैं। सुनिए ना,
जाति के नाम पे वोट मांगेंगे।
अब इन्हीं का मैं दोहरा चरित्र दिखा देता हूं, एक एक करके रिपोर्ट देखिए दोस्तों। अब केजरीवाल ने बताई अपनी जाति, कहा मैं बनिया हूं, इसलिए देख रहे हैं ना, मैं खुद बनिया हूं, इसीलिए दिल्ली के बनिए मुझे वोट नहीं, लेकिन दिल्ली के बनिए मुझे वोट नहीं देते थे। मतलब जाति मेरी ये है तो वोट क्यों नहीं देते। बाद में तो अग्रवाल समाज और ये वो भी करने लगे। इटालिया की हिरासत पर सियासत, केजरीवाल का जाति कार्ड, बोले पटेल समाज में रोष। ये हाल है दोस्तों। और इतना ही नहीं, जाति विशेष का वोट लेने के लिए ये जातियों को लड़ाने का भी काम करते थे। ये बयान सुनिए।
देश तय कर ले, तुम्हारे Modi ईमानदार है कि हमारे गुप्ते ईमानदार है।
और इसके बाद केजरीवाल का वो बयान सुनना जरूरी है जिसमें वो Shahrukh khan का नाम लेकर कहते हैं कि उसमें बड़ा अच्छा डायलॉग है, जाति धर्म के नाम पर वोट मत देना। सुनिए,
धर्म के नाम पे वोट मत देना, जाति के नाम पे वोट मत देना।
देख रहे हैं ना, तभी मैंने कहा था कि इन्होंने उड़ता तीर ले लिया है। इन्होंने Shahrukh khan की बात छेड़कर खुद फंस गए हैं। और जिस लीड रोल की बात बता रहे हैं ना, उसकी भी कहानी मैं अभी आपको दिखाता हूं Shahrukh khan की। और इतना ही नहीं दोस्तों, मैं लेफ्ट लिबरल गैंग को भी EXPOSE करूंगा इसी फिल्म के बहाने, जिसे लेकर पूरा प्रचार तंत्र काम कर रहा है। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। इस समय Shahrukh khan की फिल्म जवान आई है और जानते ही हैं Shahrukh khan की फिल्म में दोस्तों एक गजब तरह का इकोसिस्टम काम करता है, समझना बड़ा मुश्किल है। इससे पहले की भी जो फिल्म थी ना पठान, उसमें भी समझना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि ये सब पैसे वाले लोग हैं, फिल्में कैसे चलती है क्या चलती है ये तो नहीं पता, लेकिन इनका जो प्रचार तंत्र है ना, मैं फिल्म पे अभी नहीं जा रहा, मैं इकोसिस्टम की बात कर रहा हूं, जो इकोसिस्टम काम करता है। और मैं आपको दिखाता हूं, एक इससे पहले फिल्म थी दोस्तों कश्मीर फाइल्स। बताने की जरूरत नहीं है कि इस फिल्म ने कश्मीरी पंडितों के दुख दर्द को पहली बार सामने रखा था। जो काम बरसों तक, दशकों तक नहीं हो पाया, वो इस फिल्म ने कर दिखाया। लेकिन आज जवान और उसी कश्मीर फाइल्स को लेकर ये जो इकोसिस्टम है, इनका जो डबल स्टैंडर्ड है, वो जानना जरूरी है। punya prasun bajpai से शुरू करता हूं दोस्तों। वीडियो नहीं दिखा रहा, वीडियो है मेरे पास, लेकिन उसमें कॉपीराइट का इश्यू आ सकता है, इसलिए देखिए कश्मीर फाइल्स पर नफरत और हिंसा पर टिकी सियासत में जानिए कितनी फाइल्स दफन है। पॉलिटिकल फाइल्स को खोले कौन?
देख रहे हैं ना, कश्मीर फाइल्स का दर्द नहीं दिखता, वो कहानी नहीं दिखती। बस इसमें क्या कहा होगा आपके लिए समझना मुश्किल है क्या? किसको छेड़ रहे होंगे, किसको दोषी ठहरा रहे होंगे? जो पैदा भी नहीं हुई पार्टी ढंग से, उसको दोषी ठहराते होंगे ये। और आगे बढ़िए, नौ साल में पहली बार किसी अभिनेता ने दिखाई ऐसी हिम्मत, Modi के सिस्टम पर सीधा हमला, जवान ने उड़ा दी धज्जियां। नौ साल में पहली बार इनको ये होश नहीं आया कि दशकों के बाद पहली बार कश्मीर फाइल्स ने भी दिखाई थी ऐसी हिम्मत, लेकिन इनका हिम्मत नहीं है, ये सब बिना रीढ़ के लोग हैं। अभी उल्टा बोलना होगा ना तो हालत खराब हो जाएगी। कहते हैं ना कि सनातन धर्म को खत्म करने की बात करते हैं लोग, आज खुलकर कह रहे हैं, तो ये उस तरीके के सिस्टम के लोग हैं। ये नहीं कह सके कि कश्मीर फाइल्स ने हिम्मत दिखाई, वाकई में जज्बे की बात है उस राज्य के लिए जहां पर जस्टिस तक को सरेआम गोलियों से भून दिया गया था, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं दिखाई। डबल स्टैंडर्ड देखिए। आगे बढ़िए, Abhisar Sharma पर आइए। कश्मीर फाइल्स पर दोस्तों इतने वीडियो बनाए, इतने वीडियो सिर्फ ये सिद्ध करने के लिए ये प्रोपेगेंडा फिल्म है, तमाम चीजें आप देखिए ना, एक एक करके दिखाता हूं। BJP की प्रचार फिल्म बेइज्जत, ये प्रचार फिल्म थी BJP की, द कश्मीर फाइल्स को बताया अश्लील। आगे बढ़िए, कश्मीर फाइल्स पर केजरीवाल ने BJP को किया ऐसा जलील, पूछो मत। वो ध्यान है कश्मीर फाइल्स में क्या, ये ध्यान नहीं है। आगे बढ़िए, कश्मीरी पंडितों पर अनुपम खेर के घड़ियाले आंसू, क्या ठेका लेके बैठा था क्या इन्होंने? ये तो फिल्म बना रहे हैं भाई। समाज में हर आदमी का एक रोल होता है, आपका भी एक रोल है। आप समाज में क्या पॉजिटिविटी का संचार करते हैं, उन लोगों के दुख दर्द को कैसे आप दिखाते हैं, हिम्मत नहीं है आपकी। आगे बढ़िए, मैं अभी दूसरा पक्ष भी दिखाऊंगा। कश्मीर फाइल्स को लेकर सड़क निर्माण, अनुपम खेर का झूठा भाजपा मंडन। अब आइए जवान में, देखिए कई वीडियो बना डाले, गजब की ट्रेनिंग है दोस्तों ये इकोसिस्टम की, इतना इतनी इतना सारा वीडियो देखिए ना। ब्लॉकबस्टर जवान के जरिए Shahrukh khan का BJP सरकार को कड़ा संदेश। कश्मीर फाइल्स में भी संदेश था, इसमें भी संदेश है। Gadar-2 दिखाई थी, संसद में जवान भी दिखाएगी BJP सरकार। वाह, बोला आपने कश्मीर फाइल्स के बारे में कि संसद में दिखाओ, शर्म तो आए, जांच तक नहीं हुई उसकी, जो घटनाएं घटी थी जितनी अमानवीय है, लेकिन इनको शर्म कहां से आएगी। आगे बढ़िए, एसआरके ने किससे कहा बेटे को हाथ लगाने से पहले बाप से बात कर, जवान मूवी।
देख रहे हैं ना, मैं तो चाहूंगा आप पहले टू विंडो में दोनों साइड के चीजों को देखिए, देखिए, समझिए कि कश्मीर फाइल्स को कैसे खारिज करते हैं शुरू से और जवान फिल्म के पीछे एकदम से लग जाते हैं। मैंने तो देखा सोशल मीडिया में दोस्तों कि जो बुराई कर रहे थे ना, उनको पैसे का भी ऑफर आ रहा था। हो सकता है कुछ लोगों को पहले से ही दे दिया गया होगा, लेकिन आप इन चीजों को छोड़िए, ये इकोसिस्टम क्या है ये समझिए। आगे बढ़िए। Sakshi joshi कश्मीर फाइल्स पर कैसा अट्टहास किया इस डबल स्टैंडर्ड वाले Arvind kejriwal ने, और उसको लेकर के ये ट्वीट करती है, मुझे लगता है कि फिल्म की जगह Arvind kejriwal का पूरा भाषण ही राष्ट्रहित में टैक्स फ्री कर देना चाहिए और कश्मीर फाइल से पहले थिएटर में दिखा देना चाहिए। चलिए अच्छा है, अब आपको वही करना है तो कीजिए, लेकिन देखिए पठान में, पठान फिल्म जो है झूम रही है। तरीका कैसा अलग अलग ये समझिए फिल्म को प्रचार करने का और किसी फिल्म को बदनाम करने का। सत्य हिंदी पर आइए, इन्होंने भी बहुत सारे वीडियो बनाए दोस्तों। अब देखिए कश्मीर फाइल्स पर तो इतनी सारी फिल्में बना दी इन्होंने कि क्या कहूं, मैं दो तीन आपको दिखा देता हूं। Is Kashmir Files a propaganda and vulgar film? सिर्फ हेडर से आपको बातें समझ में आ जाएंगी दोस्तों। कश्मीर फाइल्स के मुद्दे नहीं पता है ना, वो देखना चाहते हैं, सवाल उठा रहे हैं कि मत जाइए देखिए देखने के लिए, प्रोपेगेंडा है, वल्गर है। Is Kashmir Files becoming a tool of propaganda? देख लीजिए दूसरा, एक और एक साथ लिया है ये तीनों वीडियो मैंने स्क्रीनशॉट। और तीसरा देखिए, Kashmir Files is a propaganda film. क्यों बनाई गई कश्मीर फाइल्स? बड़ा बड़ी मेहनत करते रहे इस बात को तलाशने के लिए कि क्या क्या बुराइयां निकाली जा सकती हैं। ये था इनका एजेंडा, ये था इनका प्रोपेगेंडा। लेकिन जैसे ही जवान की बात आएगी ना दोस्तों, तो उसमें क्या है देखिए, सिनेमा संवाद, जवान के जरिए क्या कहना चाहते हैं Shahrukh. बाप रे बाप, डिकोड करेंगे, कैसे डिकोड करेंगे, क्या कर रहे होंगे, समझना अगर मुश्किल है क्या? कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों। ये इनकी मानसिक जो, जो विसंगति है, ये मानसिक रूप से कितने निचले स्तर पर जा चुके हैं, ये पूरा इकोसिस्टम मैं उसकी कहानी दिखा रहा हूं इसके जरिए। तो ये स्थिति है दोस्तों। और आगे बढ़िए, अब मैं आपको अलग-अलग की जगह मैं आपको दो तरह की बाइट सुनाता हूं अलग-अलग लोगों के।
एक आप देखिए कि कश्मीर फाइल्स को लेकर, इस पर मैंने एक बड़ा अच्छा वीडियो बनाया था कि क्या-क्या नैरेटिव बनाए गए थे, कैसे कैसे विरोध किया गया था, उसको नहीं दोहराना चाहता, लेकिन मैं छोटे-छोटे बयान उस समय के इकट्ठा किए मैंने, और मैं आपको एक साथ सारे बयान सुनाता हूं। आप देखिए किस तरीके से इन लोगों ने कश्मीर फाइल्स को खारिज करने का प्रयास किया, उसे प्रोपेगेंडा फिल्म बताया, उसे बदनाम करने का प्रयास किया। सारे बयान एक साथ सुन लीजिए।
एक खास तरीके के नैरेटिव को ही ये प्रमोट कर रही है।
पिक्चर में आधा सच दिखाया गया है।
Political connect is being misused clearly now to get special benefits.
Hindustan में फिल्म नहीं है, चलचित्र नहीं है।
लखीमपुर फाइल्स पे भी फिल्म बननी चाहिए।
क्या ये डॉक्यूमेंट्री है या क्या ये कमर्शियल फिल्म है?
सच होता है, कभी झूठ होता है।
और अब आप दोस्तों एक साथ कुछ इसी इकोसिस्टम के लोगों के बयान सुनाता हूं एक साथ, कैसे ये जवान फिल्म की तारीफ करते हैं, उसकी बड़ाई करते हैं, उसे देखने के लिए माहौल बनाते हैं। सुन लीजिए।
Shahrukh khan की एक फिल्म जवान आती है जो इस देश के उन सवालों को उठाती है।
जवान का ये सीन न केवल IT cell की धज्जियां उड़ाता है बल्कि Shahrukh khan के फैंस को खुश भी करता है।
आज जवान ने चार दिन में 500 करोड़ रुपए कमा लिए हैं।
देख रहे हैं ना, कुछ ट्वीट भी दिखा देता हूं पॉलिटिकल लोगों के। अभी तो कश्मीर फाइल्स पे अखिलेश यादव ने कैसी बुराई की। देखिए, मनोरंजन के साथ साथ जिम्मेदारी भरा संदेश देती फिल्म जवान सही मायने में है देश की जनता में जागरूकता लाने का एक आह्वान। ये जो बोल रहे हैं ना, फिल्म देख करके इन्हीं के खिलाफ लोग होंगे। जातिवाद कौन करता है जी? आपकी पूरी पार्टी तो जाति पर ही आधारित है, जाति और धर्म। जी हाँ, पूरी तरीके से। और यही सत्य है, उत्तर प्रदेश चुनाव में बार-बार यही प्रदर्शित होता है। कांग्रेस पर आइए, बड़ा खारिज कर रहे थे कश्मीर फाइल्स को। जयराम रमेश जी का ट्वीट है, नए संसद भवन में कुछ दिन पहले Gadar-2 दिखाया गया था, क्या मोदी सरकार में जवान की भी स्क्रीनिंग कराने की हिम्मत है? जयराम रमेश जी तो क्या बताऊं, आप फंस जाएंगे। मोदी जी कुछ भी कर सकते हो, क्यों कर सकते हैं ये भी अभी आपको दिखा देता हूं। लेकिन आपने कहा कश्मीर फाइल्स भी दिखानी चाहिए, आप तो उस दर्द को खारिज कर देते हैं, आप तो मानते ही नहीं। Rahul Gandhi जब जाते हैं भारत जोड़ो यात्रा में कश्मीर, तो उनको याद ही नहीं रहता कश्मीरी पंडितों का दर्द, ये उठाते ही नहीं कि उसकी जांच भी होनी चाहिए, कभी नहीं, आज तक नहीं। और आगे बढ़िए, रोहिणी सिंह, Shahrukh की टीम ने लगता है चुन चुन कर सभी भक्तों को खरीद लिया, पता नहीं अब क्या है, अब छोड़िए, आगे बढ़िए। विनोद कापड़ी, मैं देखकर दंग रह गया कि एक विशुद्ध मनोरंजक मसाला फिल्म जवान में किसानों की बात है, स्वास्थ्य सेवाओं की बात है, प्रदूषण की, ईवीएम की, और सबसे बड़ी बात आपके एक वोट की ताकत की बात है। बड़ा अच्छा लिखा है, लेकिन इनकी मंशा कुछ और है। इनको लग रहा है ना कि जवान देख करके लोग मोदी के खिलाफ हो जाएंगे, इसीलिए। लेकिन सच्चाई ये है ना कि किसानों के लिए सबसे अधिक मोदी सरकार ने काम किया। स्वास्थ्य सेवाओं के लिए दुनिया की सबसे बड़ी योजना इन्होंने ही लागू की। प्रदूषण के लिए मोदी सरकार ने काम किया। केजरीवाल की ठगी मैं दिखा चुका हूं। ईवीएम की बात हो, एक वोट की ताकत हो, किसको फायदा होगा। और आखिर में दोस्तों, ये लोग जिस आदमी की बात कर रहे हैं ना, जिस अभिनेता की, लीड रोल में कौन है? Shahrukh khan. Shahrukh khan की फिल्म है ना। Shahrukh khan तो खुद मोदी के प्रशंसक बन गए आज के दिन में। जो असहिष्णुता की बात करते थे वो मोदी के मुरीद बन गए। क्या करेंगे, किसको वोट मिलेगा? ये तो खुलकर कह रहे हैं। G20 की आप बुराई कर रहे थे ना, देख लीजिए, भारत की G20 अध्यक्षता की सफलता और दुनिया के लोगों के बेहतर भविष्य के लिए राष्ट्रों के बीच एकता को बढ़ावा देने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी को बधाई देता हूं। इसने हर भारतीय के दिल में सम्मान और गौरव की भावना पैदा की है। G20 को तो आपको लग रहा था कि पॉलिटिकल वो है, स्टंट है, ये वोट के लिए कर रहे हैं। लीजिए, जिसके नाम पे आप बुराई कर रहे हैं वही मोदी के लिए कह रहा है, कह रहा है कि भैया इन्होंने अच्छा काम किया, इन्हीं को तो वोट मिलना चाहिए। अब ये क्या, क्या इशारा करता है? तो कुल मिलाकर दोस्तों, Shahrukh khan की फिल्म को लेकर इन लोगों ने जो काम किया उसमें ये खुद फंस गए, पूरा का पूरा इकोसिस्टम EXPOSE हो गया है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।